Hello everyone, welcome to definitesuccesspathshala. मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा आज का लेकर आई हूँ। आप सभी को पता है कि आजकल हम क्लास 10th में Multiple Choice Questions करा रहे हैं, यानी कि हमारे एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। हमने एक्सप्लेनेशन पूरा कंप्लीट करा दिया है, सब कुछ हमारा कंप्लीट है। तो अब हमने चला चलते हैं कि भाई चलो थोड़ा अब एग्जाम्स की तैयारी भी करी जाए, क्योंकि एक दो दिन में तो एग्जाम की तैयारी होनी नहीं है भाई। पूरा अच्छे से अगर प्रिपरेशन करनी है तो स्टेप बाय स्टेप हमें आगे बढ़ना होगा। तो आज हम लेकर आए हैं अपने तीसरे कदम को, यानी कि हम जो करा रहे थे अपने एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस में Multiple Choice Questions, यानी कि दो तरह के क्वेश्चंस होते हैं ना आपके, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। तो हमने पहले क्या पिक किया, हमने लिया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी आज हम थर्ड स्टेप पे हैं, यानी कि अपने थर्ड चैप्टर पे आए हैं, मनुष्यता। आप सभी को मैं बता दूं कि आपकी सिर्फ स्पर्श बुक से आपके Multiple Choice Questions आने हैं और आपकी किसी भी बुक से जो है वो Multiple Choice Questions नहीं आएंगे, ना आपकी संचयन बुक से आएंगे, ना ही व्याकरण से आएंगे और ना ही लेखन से आएंगे। सिर्फ और सिर्फ जो आपके Multiple Choice Questions आने वाले हैं वो आपकी स्पर्श बुक के काव्यखंड और गद्यखंड से ही आएंगे और इसके अलावा अपठित गद्यांश में आएंगे, ठीक है, बस और कहीं नहीं आ रहे हैं आपके Multiple Choice Question। और इससे पहले मैं आपको सैम्पल पेपर CBSE के द्वारा जो सैम्पल पेपर इशू किया गया है वो ऑलरेडी शूट करके दे चुकी हूँ, उसको आप ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलिए अब हम, जैसा कि हमने कहा कि हमने आज हम तीसरे कदम पर हैं, तो तीसरा कदम हमारा है मनुष्यता का, ठीक है। तो देखिए क्या है, class 10th Hindi course B है, स्पर्श भाग 2, पद्य खंड। याद रखिए ये बुक दो खंडों में है, पद्य खंड और गद्य खंड। पद्य खंड में 7 अध्याय हैं और गद्य खंड में 7 अध्याय हैं। तो पद्य खंड का हम तीसरा अध्याय कर रहे हैं मनुष्यता। कौन सा चैप्टर है? मनुष्यता। ये चैप्टर हम आपको पूरा डिटेल में समझा चुके हैं, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन हम आपको दे चुके हैं, याद होगा अगर तो। तो बस उसी एक्सप्लेनेशन को आपको मैंने पहले ही कहा था लास्ट वीडियो में कि पढ़कर रखिए, हम Multiple Choice Questions करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम शुरू कर रहे हैं। यहाँ पर ये कविता थोड़ी सी लंबी है तो इसके करीबन हम 6 काव्यांश लेकर आए हैं आपके पास में। इनको पढ़ेंगे और इन पर आधारित पांच-पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों को करेंगे। फिर उसके बाद हम करेंगे संपूर्ण पाठ आधारित, यानी कि पूरे पाठ पर आधारित प्रश्नों को कंप्लीट करेंगे। हम्म? तो सबसे पहले हमारे पास में आ रहा है पहला काव्यांश। ध्यान दीजिए क्या है, विचार लो कि मृत्यु हो ना मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो कि याद जो करे सभी, हुई न यो सुमृत्यु तो व्यथा जिए व्यथा मरे, मरा नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए, वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे।
तो अब यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं, काव्यांश का पहले अर्थ समझ लो तभी तो क्वेश्चन आंसर करें। वैसे मैं इसका अर्थ आपको लाइन वाइज समझा चुकी हूँ, लेकिन दोबारा समझा रही हूँ। रीजन ये है कि भाई काव्यांश तो ये आएंगे लेकिन क्वेश्चंस बदल सकते हैं, इसलिए काव्यांश को अच्छे से पढ़ना आपके लिए मस्ट है। ठीक है, देखिए क्या दिया है, विचार लो कि मृत्यु हो ना मृत्यु से डरो कभी। अपने दिल में ये चीज बिठा लो कि भाई तुमने अगर जन्म लिया है तो तुम्हारी मृत्यु तो होगी, ये निश्चित है। विचार लो कि मृत्यु हो ना मृत्यु से डरो कभी, यानी कि अपने दिल में ये चीज बिठा लो कि तुम्हारी मृत्यु निश्चित है। भाई हम, हमारा शरीर नश्वर है, एक समय जाकर वो नष्ट होना ही होना है, तो हमारी मृत्यु तो निश्चित है, इसलिए मृत्यु से तुम्हें कभी डरना नहीं है। नेक्स्ट आते हैं, मरो परंतु यो मरो कि याद जो करे सभी। भाई मरेंगे तो सभी, तुम भी मरो, मगर इस तरीके से मरो कि तुम्हारे मरने के बाद भी लोग तुमको याद करें। अब ये कैसे संभव है? जब हम जीवित रहते हैं तो हमारे कर्म ऐसे होने चाहिए, ठीक है, हमारे कर्म ऐसे होने चाहिए कि उसको मरने के बाद भी लोग याद करें। अब देखिए ऐसे बहुत सारे महापुरुष हुए, आप ले लीजिए स्वामी विवेकानंद को ले लीजिए, दयानंद सरस्वती को ले लीजिए, ज्योतिबा फूले को ले लीजिए, सुभाष चंद्र बोस को ले लीजिए, चंद्रशेखर आज़ाद को ले लीजिए, भगत सिंह को ले लीजिए, सुखदेव को ले लीजिए। ऐसे तो महापुरुषों की लाइन लगी पड़ी है जिन्होंने अपने जीते जी ऐसे कर्म किए कि आज उनके मरने के इतने वर्षों बाद, यानी कि कब के उनकी मृत्यु हो गई, लेकिन तब भी आज हम उनको याद करते हैं। तो तभी क्या है, मरने के बाद याद करो। तो मृत्यु हमेशा तुमको ऐसी प्राप्त करनी है कि मरने के बाद तुम्हें लोग याद करें। तो हमेशा जीते जी अपने आप को अच्छे कर्म करने हैं। हुई न यो सुमृत्यु त्यो व्यथा जिए वृथा मरे। तो सुमृत्यु का तात्पर्य क्या है कि मरने के बाद भी तुम्हें लोग याद करें। और अगर तुम्हारी इस तरह की मृत्यु नहीं हो रही है तो तुम बेकार जिए और तुम बेकार मरे। ठीक है, अगर तुम्हें मरने के बाद भी तुम्हारे लोग तुमको याद ना मारे, तुम्हारा जीना बेकार, तुम्हारा मरना बेकार है। फिर आते मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए, यानी कि जो व्यक्ति, वो व्यक्ति मरा ही है, मरा नहीं वही कि जो जिया आपके लिए, यानी कि वो व्यक्ति कभी नहीं मरता जो दूसरों के लिए जीता है। याद रखना, जो हम दूसरों के लिए यानी दूसरों की अच्छाई के लिए, दूसरों की बढ़ाई के लिए जब हम काम करते हैं तो हम मरने के बाद भी हमेशा जीवित रहते हैं। तो वो व्यक्ति कभी नहीं मरता जो आपके लिए यानी कि दूसरों के लिए जीता है। वही पशु प्रवृत्ति है, आप आप ही चले। तो अब यहाँ पर उन्होंने बड़ा अच्छा ही उदाहरण दिया कि जो जानवर होता है, आप उसको देखो ना, वो कभी अपने फैमिली मेंबर्स के लिए या कभी दूसरों के लिए कुछ नहीं करता है, वो अपना ही खाता है, अपना ही ध्यान रखना है। बच्चा भी पैदा कर देगा उसके बाद तो तुम अपना खाना खुद जानो, हमें मतलब नहीं, यही होता है ना। तो ये पशु की प्रवृत्ति होती है कि आप आप ही चलता है, यानी कि मनुष्य अगर सिर्फ अपने लिए जी रहा है तो ये एक पशु प्रवृत्ति है। ठीक है, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मेरे सही वास्तव में वही मनुष्य कहलाता है जो दूसरे मनुष्यों के लिए मरता है। मरना मतलब लिटरली मर जाना नहीं, यानी कि जो काम करते करते हुए दूसरों के लिए मृत्यु को प्राप्त होता है। अब इस पर हमारे सामने कितने पांच प्रश्न हैं, तो इन पांचों प्रश्न को जरा ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न है, कवि के अनुसार मृत्यु की सार्थकता है डैश में। अब किस में है? देश हित में, यश कीर्ति में, सबके याद करने में या बलि देवेदी पर चढ़ने में। तो मृत्यु की सार्थकता किस में है? सबके याद करने में, क्योंकि जब हम मृत्यु को प्राप्त हो जाएं तो उसके बाद भी लोग हमें याद करें, इसी में सार्थकता होती है। नेक्स्ट है, किस प्रकार के मनुष्य का जीवन पशु के समान होता है? कौन सा? जो व्यक्ति सिर्फ अपने लिए जीता है, यानी कि जो व्यक्ति स्वार्थ से भरा होता है, ऐसा व्यक्ति जो है वो पशु के समान होता है। तो देखते हैं, जो अपने जीवन में परोपकार करते हैं, जो मृत्यु का वर्ण करते हैं, जो अपने जीवन को लोक मंगलकारी कार्य में नहीं लगाते, जो मृत्यु आने पर दुखी रहते हैं। तो यहाँ पर जो व्यक्ति पशु के समान है वो क्या है? जो अपने जीवन को लोक मंगलकारी कार्य में नहीं लगाते, यानी कि दूसरों के अच्छा कार्य के लिए जो नहीं लगाते हैं, ऐसे व्यक्ति पशु के समान होते हैं। नेक्स्ट आते हैं, कवि के अनुसार वास्तव में मनुष्य कहलाने का अधिकारी कौन होता है? अब आप बताइए कौन होता है? जो दूसरे मनुष्यों का हित करते हुए जीवित कार्य करता है, है ना, जो हित करते हुए मृत्यु को प्राप्त होता है या कार्य करते रहता है, वही सही मायने में मनुष्य होता है। तो मनुष्य कहलाने का अधिकारी कौन होता है? जो स्वयं के, के जीवन को सुखमय बनाता है, बिल्कुल भी नहीं। जो दूसरों की हित पूर्ति के लिए अपना जीवन जीता है, बिल्कुल सही। हित पूर्ति यानी कि दूसरों के फायदे के लिए अपने जीवन को जीता है। जो मृत्यु से भयभीत नहीं रहता, नहीं। जो हमारी याद में आंसू बनाता है, नहीं। तो सही क्या है? जो दूसरों की हित पूर्ति के लिए अपना जीवन जीता है। चलिए नेक्स्ट है, काव्यांश में सुमृत्यु किसे कहा गया है? सुमृत्यु, सु मतलब अच्छा और मृत्यु मतलब मरना। तो अच्छी मृत्यु क्या है? जो हमारे मरने के बाद भी लोग हमें याद रखें, तो वही क्या कहलाएगी? सुमृत्यु। तो देखिए क्या है, अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए मिली हुई मृत्यु को, परोपकार के लिए जीने वाले की मृत्यु को, स्वार्थ पूर्ति के लिए जीने वाले की मृत्यु को, स्वर्ग की राह पर चलने वाले की मृत्यु को। तो यहाँ पर क्या होता है, किसको सुमृत्यु कहा गया है? परोपकार यानी कि पर यानी कि दूसरा, उपकार यानी कि उपकार, यानी कि दूसरों की भलाई करते हुए जो मृत्यु को प्राप्त करे वो कहलाती है सुमृत्यु।
चलिए अब यहाँ पर हमारे सामने क्या है, देखिए, निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा काव्यांश के आधार पर सही विकल्प का चयन करिए। तो अब आपके सामने क्या है, ये चार वक्तव्य हैं, इन्हें पढ़ना है और इनके हिसाब से हमें नीचे जो ऑप्शन दिए गए उनको टिक करना है। देखते क्या है, मरणशील मनुष्य की मृत्यु निश्चित है। आप बताइए भाई, हमारी तो मृत्यु निश्चित है, तो यानी कि ये वक्तव्य सही है ना कि विचार लो कि मृत्यु ना, मृत्यु से डरो कभी, पहली लाइन में ये चीज कही गई थी। फिर आते हैं, अच्छे काम करने वालों को मृत्यु के बाद भी याद किया जाता है, तो ठीक है, जो अच्छे काम करते हैं उनको याद किया जाता है, तो हमें ये भी सही लग रहा है। नेक्स्ट लगाते जाते हैं, फिर डाउट देते हैं, फिर क्या है, अपने लिए जीने मरने वालों की मृत्यु गौरवशाली होती है, नहीं ये गलत है, तो हम क्या करेंगे, कट लगा देंगे। नेक्स्ट आते हैं, सच्चे मनुष्य दूसरों की भलाई के लिए जीते मरते हैं, तो ये भी सही है, ठीक है। तो पहला, दूसरा और चौथा ये सही है। ऑप्शन आते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, नहीं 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 नहीं, तो यहाँ पर आया पहला, दूसरा और चौथा, यही है ना, first second and fourth, first second and fourth, ठीक है। तो लास्ट वाला ऑप्शन हमारा एकदम सही आ रहा है, तो देखते हैं सही है, बिल्कुल सही है। चलिए अब हम आ गए अपने दूसरे काव्यांश में, जरा आप इसको ध्यान से पढ़ लेते हैं क्या दिया गया है। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार धरा से कृतार्थ भाव मानती, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति गूंजती, तथा उसी उदार की समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। अब यहाँ पर जो एक ये शब्द आया है ना, देखिए, उसी उदार, उसी उदार, उसी उदार, उसी उदार, तो यहाँ पर उसी उदार का तात्पर्य क्या है, वो व्यक्ति जिसका जीवन दूसरों को की भलाई करते हुए बीता है और फिर वो मृत्यु को प्राप्त हो गया, यानी कि जिसे सुमृत्यु प्राप्त हुई है। तो उसी उदार व्यक्ति की कथा सरस्वती बखानती, यानी कि ऐसे उदार व्यक्तियों के बारे में पुस्तकों में लिखा रहता है। अब देखिए, चाहे विवेकानंद जी हों, सरस स्वामी दयानंद सरस्वती हों, ज्योतिबा फुले हों, भगत सिंह हो, चंद्रशेखर आज़ाद हों, सुभाष चंद्र बोस हों, इन सभी ने बहुत बड़े बड़े काम किए। तो इन सभी के बारे में पुस्तकों में लिखा है ना, हम उन्हीं से पढ़ते हैं। तो सरस्वती क्या होती है, पुस्तकों में होती है। तो वो चीज़ उन्होंने क्या बोला, उस ऐसे उदार व्यक्तियों की जो गाथाएं होती हैं वो पुस्तकों में लिखी होती हैं, बखानती हैं, सरस्वती माँ खुद बखानती हैं। फिर आते हैं, उसी उदार धरा से कृतार्थ भाव मानती, और उस उदार व्यक्ति, ऐसे व्यक्तियों का जन्म जब धरती पर होता है तो धरती भी अपने आप को कृतार्थ मानती है कि ऐसा व्यक्ति जो है वो मेरे ऊपर जन्म लिया है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा धरती भी अपने आप को धन्य मानती है।
उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति गूंजती। उसी उदार व्यक्ति का, जो व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त कर चुका है लेकिन उसके कर्मों के द्वारा वो हमेशा जीवित रहेगा और उसकी वाहवाही जो है ना जाने कितने सालों करोड़ों वर्षों तक जो है वो फैलती ही फैलती रहेगी, हमेशा उसकी जो वाहवाही है वो गूंजती रहेगी। फिर आते तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। और ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की भलाई करते हुए मृत्यु को प्राप्त हुआ है, पूरा संपूर्ण संसार ऐसे व्यक्ति की पूजा अर्चना करता है, यानी कि उसको बहुत ही ज्यादा सम्मान देता है। ठीक है, तो ऐसे तो बहुत सारे उदाहरण हम लोगों ने देखे भी हैं ना अपनी लाइफ में। फिर आते हैं अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे। अखंड आत्मभाव यानी कि जो ये भेदभाव का बंटवारा होता है, ऐसा आत्मभाव यानी अखंड, सबको एक रखकर रखना, यानी कि जहां पर तोड़ा ना जाए, खंडित में खंड करना यानी कि टुकड़े करना, अखंड मतलब एक साथ, यानी कि जहां पर सभी को एक साथ रहने, एक बनकर रहने का जो आत्मभाव जो विश्व में भर देता है, सभी जिसके लिए सब धरती पर रहने वाले सभी मनुष्य एक समान होते हैं, ऐसा आत्मभाव जो इस विश्व में भर देता है, ऐसे व्यक्ति को क्या, वही मनुष्य जो मनुष्य के लिए मेरे, ऐसा व्यक्ति ही जो है वो मनुष्य कहलाने के योग्य होता है। अब इस पर देखिए हमारे सामने आ रहा है आपका पहला प्रश्न। पहला प्रश्न क्या है? उसी उदार शब्दों का दोहराव द्वारा कवि डैश के बारे में बता रहा है। अब उसी उदार कई बार बताया गया है, तो इसके जरिए कवि क्या बताना चाह रहे हैं, क्या व्यक्त करना चाह रहे हैं, देखते हैं। अभिमान, आत्मज्ञान, परोपकार, स्वाभिमान। तो उसी उदार के जरिए जो है वो परोपकार व्यक्त करना चाह रहे हैं कि उस व्यक्ति ने क्या किया है, परोपकारिता भरा कार्य किया है, है ना, उसने परोपकारी भरा कार्य किया है, इसीलिए उसे सब लोग पूछते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, काव्यांश के अनुसार धरती की भावनाओं का सही कारण पहचानिए। अब अब काव्यांश के अनुसार धरती क्या महसूस कर रही है उसके कारण को पहचानना है। चलिए देखते हैं क्या, प्राकृतिक संपदा से परिपूर्ण होने के कारण भाव विभोर हो रही है? नहीं, ऐसा तो नहीं है। अपने कार्य में लोगों के सहयोग के कारण प्रसन्न हो रही है? नहीं। महान मनुष्यों के सद्गुणों को देखकर संतुष्ट हो रही है, ये कुछ कुछ सही लग रहा है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए निवेदन कर रही है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि यहाँ पर हमको सिर्फ एक सही लग रहा है, वो है आपका महान मनुष्यों के सद्गुणों को देखकर संतुष्ट हो रही है कि मतलब इतने महापुरुष हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर धरती की सही भावनाएं इसी से व्यक्त हो रही हैं। नेक्स्ट आते हैं, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती। अब यहाँ क्या बोल रहे हैं, कवि के अनुसार डैश का डैश सदैव जीवित रहता है, किसका? देखते हैं।
मनुष्यता का यश सदैव जीवंत रहता है, बिल्कुल सही है। दानवीर का भाग्य जीवंत रहता है, इस तो नाम ही नहीं लिया गया। उदारता का भंडार जीवंत नहीं, तो सही जो इस काव्यांश में लिया गया है यानी कि उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति को जी, कीर्ति का मतलब क्या हो गया, यश, उसी उदार यानी कि मनुष्यता। तो यहाँ पर क्या होगा, कवि के अनुसार मनुष्यता का यश सदैव जीवंत रहता है, हम यहाँ पर मार्क कर देंगे। नेक्स्ट आते हैं, कथन और कारण आधारित हमारे पास प्रश्न है। चलिए देख लें क्या है कथन और कारण। कवि कह रहा है कि उदार व्यक्ति ही विश्व में अखंड आत्मीय भाव भरता है, ठीक है, ये तो सही है, उदार व्यक्ति ही विश्व में अखंड आत्मभाव भरता है। अब इसका कारण देखते हैं। उपर्युक्त काव्यांश में लोगों की आपसी दुर्भावनाओं के कारण कवि बहुत दुखी है, ये बात तो नहीं कही गई है, ये तो कारण है ही, कथन इसका बता ही नहीं रहा है कथन का कारण। तो सही क्या है, कथन सही है पर कारण आर जो है वो गलत है, उसकी व्याख्या सही नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर क्या देखिए, कथन ए सही है किंतु कारण आर गलत है, हम इस पे मार्क करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, उपर्युक्त काव्यांश का मुख्य विचार क्या है। अब ये जो काव्यांश हमने पढ़ा है इसका मुख्य विचार क्या आ रहा है, देखिए क्या है। त्याग तभी करो जब उसकी सराहना मिलने की आशा जीवित हो, ऐसा नहीं है। ऐसे कर्म करो कि जीवन से मुक्ति होने पर भी लोग याद रखें, तो ये बात तो सही है। दानी और परोपकारी बनो किंतु स्वेच्छाओं का भी मान रखो, ये बात ही नहीं है। प्रसिद्धि पाने के लिए स्वजनों के प्रति त्यागी बनो, नहीं। तो यहाँ पर सही आपका क्या आ रहा है, ऐसे कर्म करो कि जीवन मुक्त, जीवन से मुक्ति होने पर लोग याद करें, यानी कि हम जब मर जाएं तो उसके बाद भी लोग हमें याद करें, हमें जीवित रहते हुए ऐसे कर्मों को करना है। चलिए अब हम आ गए काव्यांश संख्या तीन पे। यहाँ क्या दिया गया है इसको जरा ध्यान से देखते हैं। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही स्वभाव को बढ़ा रहे बड़े बड़े, परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमर्त अंक में अपंक हो चढ़ो सभी, रहो न यूं कि एक एक ऐसे काम का और का ना सरे, वही है जो मनुष्य के लिए मरे। तो अब यहाँ क्या कहते हैं देखिए, अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, यानी कि इस पूरे संसार में ऐसे बहुत सारे देवी देवता महान लोग खड़े हुए हैं, यानी कि आपका साथ देने के लिए खड़े हैं। समक्ष ही स्वभाव को बढ़ा रहे, यानी कि आपको सहारा देने के लिए, आपके अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा आत्मभाव भरने के लिए, आपके अंदर कॉन्फिडेंस भरने के लिए अपने बड़े-बड़े हाथों को बढ़ा रहे हैं, ठीक है।
परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, यानी कि एक दूसरे के सहारे चलते हुए उठो और आगे बढ़ते रहो। भाई मनुष्य का काम क्या है? खुद भी आगे बढ़ो, दूसरों को भी लेकर बढ़ो, तो वो क्या हुआ? परस्परम। परस्पर मतलब आपस में, अवलंब मतलब सहारा, यानी कि एक दूसरे का सहारा लेते हुए उठो और आगे बढ़ो। अभी अमर्त अंक में अपंक हो चढ़ो सभी। क्या बोल रहे हैं? अभी अमर्त अंक में, यानी कि अब जो है तुमने जो रास्ता चुना है उस रास्ते पर तुम बिना किसी डर के साथ, बिना किसी झिझक के साथ आगे बढ़ते रहो। रहो ना कि एक से काम और का ना सरे। कभी ऐसा ना हो कि एक दूसरे से ऐसा ना हो कि भाई मेरे से तुम्हारा काम ना सरे और तुमसे मेरा काम ना सरे। तो हमेशा ये रखो कि आप एक दूसरे के साथ दो, एक दूसरे के साथ आगे बढ़ते रहो। तो कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम जो है हमारा, हमारी वजह से किसी का काम निकले ना। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। परस्परावलंब से अभिप्राय क्या है? एक दूसरे का सहयोग लेना, एक दूसरे से शत्रुता करना, एक दूसरे से छल कपट करना या एक दूसरे से स्वार्थ सिद्ध करना। तो क्या यहाँ पर सही हमने अभी आपको बताया है, एक दूसरे का सहयोग करना, यानी कि एक दूसरे का हेल्प करते हुए, सहायता करते हुए आगे हमें बढ़ना है। अंतरिक्ष में खड़े देव अपनी बाहु क्यों बढ़ा रहे हैं? क्या कारण है कि वो बाहु हमको बढ़ा रहे हैं? देखिए, समृद्धि के लिए, स्वस्थता के लिए, मार्गदर्शन के लिए या मदद के लिए। वो हमको मार्गदर्शन दे रहे हैं, हमको बता रहे हैं कि भाई आपको इस दिशा में आगे बढ़ना है ऐसा। अब ये कैसे हो रहा है कि भाई, भाई इन ये जो महान देवी देवता हुए, इनकी बहुत सारी कथाएं हम लोगों ने सुनी है ना, तो उन कथाओं के हिसाब से उनकी कथाओं को पढ़कर हमें बहुत ज़्यादा मार्गदर्शन मिलता है। चाहे आप शिव जी की कथा ले लो, ब्रह्मा जी की ले लो, गणेश जी की ले लो, शिव जी की ले लो, किसी की भी कथाएं ले लो, काली माँ की ले लो, दुर्गा माँ की ले लो, इतनी सारी देवी देवता हैं हमारे यहाँ, इन सबकी अपनी अपनी कथाएं हैं, इन सभी ने अवतार लिए हैं। इनके अवतारों की जो कथाएं हैं वो हमें कहीं ना कहीं आगे बढ़ने का मार्ग प्रशस्त करती हैं। तो वो क्या कर रही हैं, हमें मार्गदर्शन दे रहे हैं। कवि मनुष्य को किस प्रकार रहने की सलाह दे रहा है, किस तरह देने का दे रहा है? हिंसा की भावना से, प्रतिशोध की भावना से, सहयोग की भावना से या पराधीनता की भावना से। किस तरीके से रहने के लिए कह रहा है? वो सहयोग की भावना से रहने के लिए कह रहा है, यानी कि एक दूसरे की हेल्प करते रहिए, इस भावना से वो रहने के लिए बोल रहा है।
नेक्स्ट आते हैं, प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि ने क्या संदेश देना चाहा है। अब इस पद्यांश के माध्यम से कवि क्या संदेश देना चाह रहे हैं आपको ये बताना है। तो देखते हैं, जीवन की स्वार्थकता स्वार्थ सिद्धि में है, ये चीज बता रहे हैं। जीवन की सार्थकता देवों के व्यवहार में है, जीवन की सार्थकता कुटिल व्यवहार में है, जीवन की सार्थकता परोपकार में है। तो किस में है जीवन की सार्थकता? वो है परोपकार में, अर्थात दूसरों की हेल्प करना, ये एक हमारी जीवन की सार्थकता है। क्योंकि भाई जब हम दूसरों की हेल्प करेंगे तो ही तो हम अच्छे कर्म कर रहे हैं ना, हम खाली अपने ही लिए जी रहे हैं, अपने ही लिए कर रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है, है ना। नेक्स्ट आते हैं, कथन और कारण आधारित है। प्रश्न पढ़ें, क्या है कथन? परोपकारियों का स्वागत देवता करते हैं। बात सही है, परोपकारियों को हाथ बढ़ा रहे हैं, मार्गदर्शन दे रहे हैं उन लोगों को, है ना। फिर क्या है, क्योंकि दूसरों के काम आने वाला ही सच्चा मनुष्य होता है। अब यहाँ पर सच्चा मनुष्य तभी तो देवता हमारे लिए हाथ बढ़ा रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे कि कथन और कारण दोनों सही हैं। ठीक है, जो कथन कहा जा रहा है देवता भी भाई परोपकारियों का, का स्वागत किस लिए करते हैं, क्योंकि वो व्यक्ति दूसरों की हेल्प कर रहा है और वो सही सच्चा मनुष्य है, इसीलिए जो है देवता उसको हाथ बढ़ाकर बुला रहे हैं। चलिए अब हम आ गए अपने चौथे काव्यांश में। टोटल हमने कितने बताए हैं आपको, छह काव्यांश में लेकर आ रही हूँ। तो चौथे काव्यांश में हम पहुंचे हैं। इस काव्यांश को जरा पढ़ लें क्या दिया गया है इसमें। चलो अभीष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो पड़े उसे ढकेलते हुए, घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ में सतर्क पंथ हो सभी, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो अब यहाँ क्या कह रहे हैं, जरा ध्यान दीजिए क्या है। चलो अभीष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए। अभीष्ट मार्ग मतलब जो मन का मार्ग तुमने चुना है। मान लीजिए आप इंजीनियर बनना चाहते हो, आप डॉक्टर बनना चाहते हो, तो ये आपका अपना एक चॉइस है ना कि आप इस मार्ग पर चल रहे हो। तो वही चीज उन्होंने बोला कि जो तुम्हारा अभीष्ट मार्ग है, यानी कि तुमने अपने मन से जिस मार्ग को चुना है, सहर्ष खेलते हुए, यानी कि जो तुम्हारा मार्ग, मन का जो मार्ग है उसमें तुम खुशी खुशी आगे खेलते हुए बढ़ो, यानी कि जो भी, जो भी मतलब तुमने मार्ग चुना है उसमें हंसी खुशी चलो। विपत्ति विघ्न जो पड़े उसे ढकेलते हुए, कहने का तात्पर्य है तुमने अपने मार्ग का मार्ग तो चुन लिया, लेकिन जाहिर सी बात है कि इस मार्ग में किसी न किसी तरह की बाधा आएगी, किसी न किसी तरह की विपत्ति आएगी, तो जो कुछ भी आ रहा है तुम उसे हंसी खुशी अपने रास्तों से हटाओ, और फिर आगे की तरफ बढ़ो। भाई सभी के मार्ग में परेशानियां तो आती हैं, ऐसा तो नहीं कि परेशानियां नहीं आती, परेशानियां आती हैं, लेकिन उनको धकेलते हुए तुम आगे बढ़ो। घटे न हेल मेल, हाँ बढ़े न भिन्नता कभी। एक चीज है, जब तुम ये काम कर रहे हो कि अपने मन वाले मार्ग पर आगे विपत्तियों को ढेलते हुए चल रहे हो, तो तुम्हारे साथ और भी बहुत सारे लोग चल रहे हैं, चल रहे हैं ना, तो कभी भी तुम ये ना देखो कि उनके साथ तुम्हारा भेदभाव नहीं होना चाहिए, तुम्हारी मित्रता बनी रहे और सबको साथ लेकर आगे बढ़ो। वही चीज है ना, घटे ना हेल मेल, यानी कि जो तुम्हारे साथ चल रहे हैं उनके साथ तुम्हारा सहयोग, तुम्हारी मित्रता घटनी नहीं चाहिए और भिन्नता यानी कि भेदभाव बढ़ने नहीं चाहिए। हम्म? अतर्क एक पंथ में सतर्क पंथ हो चलो, यानी कि अतर्क यानी कि जो विपरीत तुम्हारी, तुम्हारी तुमने जो प-, जो रास्ता चुना है वो तुम्हारी सोच के विपरीत होगा। जाहिर सी बात है मुसीबतें हैं तो हमारी सोच के विपरीत होंगी, क्योंकि हम हमेशा अच्छा अच्छा सोचते हैं। तो उस अतेर एक पंथ में जो तुमने एक रास्ता सुना हुआ है जिसमें जो तुम्हारी सोच के विपरीत जा रहा है, उसमें तुम सतर्क होकर चलो, यानी कि तुम्हारे जो कार्य रहे वो अच्छे तरीके से करते हुए आगे बढ़ो। तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ चले। तभी तुम्हारे अंदर वो तभी समर्थ भाव आएगा जब तुम तो अपने लिए लक्ष्य हासिल करो, लेकिन अपने साथ और लोगों को भी आगे लेकर बढ़ो, यानी खुद तरो लेकिन औरों को भी तारते हुए चलो। यही समर्थ भाव है। समर्थ भाव मतलब सबको साथ लेकर चलने का जो भाव है वो चीज, ठीक है। वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरता है, अर्थात सही मायने में वही मनुष्य होता है जो दूसरों के लिए परोपकार करते हुए, कार्य करते हुए मृत्यु को प्राप्त होता है। हुँ? चलिए अब आते हैं, कवि सभी को एक होकर चलने की प्रेरणा देता है, ठीक है। इससे ज्ञात होता है कि कवि डैश के पक्षधर हैं। किस चीज के पक्षधर हैं? निर्वयन का, समन्वयन का, क्रियान्वयन का या दूरवयन का? तो सही क्या है? ये समन्वयन का, ठीक है, सम-, समन्वयन का, यानी कि साथ लेकर जो चलने का जो भाव है उसके वो पक्षधर हैं। अभीष्ट मार्ग से तात्पर्य क्या है? अभीष्ट मार्ग का मतलब क्या है, चलिए देखते हैं। स्वर्गगत मार्ग, प्रमाणित मार्ग, क्रीड़ा क्षेत्रीय मार्ग या मनोवांछित मार्ग। तो अभीष्ट मार्ग का तात्पर्य क्या है? मनोवांछित मार्ग, यानी कि तुमने अपने मन से जिस रास्ते को चुना है वो आपका क्या है? मनोवांछित मार्ग है, आपके मन के द्वारा चुना गया मार्ग, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं, समर्थ भाव है दूसरों को। अब समर्थ भाव क्या है दूसरों को, आगे ऑप्शंस देखते हैं। सफल करते हुए स्वयं सफल होना, सही है। ज्ञान मार्ग बताते हुए सफल बनना, शक्ति प्रदर्शन द्वारा सफलता दिलाना, सफल करते हुए अपना स्वार्थ सिद्ध करना, नहीं। तो सही आपका क्या है, समर्थ भाव है दूसरों को सफल करते हुए स्वयं सफल होना, यानी कि हम दूसरों को भी आगे बढ़ाएं और खुद भी सफलता को प्राप्त करें, तभी ये सही है। नेक्स्ट आ जाते हैं, बढ़े न भिन्नता का आश्रय। बढ़े न भिन्नता यानी कि आपस में भेदभाव नहीं बढ़ना चाहिए, मनमुटाव नहीं आना चाहिए। तो क्या है, मत भिन्नता हो, मतभेद कम हो, भेदभाव भिन्न हो, मतभेद अधिक हो। तो क्या हो, बढ़े न भिन्नता यानी कि मतभेद जो है वो कम होना चाहिए। ये नहीं कि भाई हमारे साथ मेरे बहुत सारे कॉम्पिटिटर हैं तो हम उन सभी को कहीं ना कहीं जो है चोट पहुंचा रहे हैं, तकलीफ दे रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं मगर उनको साथ लेके नहीं चल रहे हैं। तो एक दूसरे हम लोगों के बीच क्या आएगा, मनमुटाव आएगा ना, मतभेद आएगा ना, तो वो चीज़ हमें नहीं करनी है। चलिए नेक्स्ट आ गया यहाँ पर अब कूट आधारित प्रश्न है, ठीक है। तो चलिए निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पद्यांश के आधार पर सही विकल्प का चयन कीजिए। चलिए देखते हैं पद्यांश के हिसाब से सही विकल्प हम सही निकाल पाते हैं या नहीं निकाल पाते हैं। आई थिंक आप सभी ने निकालना शुरू भी कर दिया होगा। चलिए देखते हैं। हमें मृत्यु से कभी डरना नहीं चाहिए, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं। बाह्य आडंबरों का विरोध करना चाहिए, ये बात तो कहीं बोली ही नहीं है, ठीक है। मार्ग की विपत्तियों को धकेलते हुए आगे बढ़ना चाहिए, तो ये तो हमें सही लग रहा है, ठीक है। मार्ग की विपत्तियों को धकेल कर आगे बढ़ना चाहिए, ये बात इस काव्यांश में दी गई है। हमें अपने जीवन के सकारात्मक दृष्टिकोण को अपनाना चाहिए, तो ये भी कुछ कुछ सही हमें लग रहा है, ठीक है। हमें नहीं, ये चीज़ उसमें मेरे ख्याल से नहीं दी है। तो अगर हम ये देखें पहला, हमें मृत्यु से नहीं डरना चाहिए, तो ये तो उसमें पहले वाले में दिया है, ये भी सही आ रहा है। हमें अपने जीवन में सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए, तो ये भी सही आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम बढ़ते हैं आगे तो हमारा जो सही ऑप्शन है वो पहला, तीसरा, चौथा है। सही आ गया ना, हमने इस पे लगाया था हमें मृत्यु से कभी नहीं डरना चाहिए, ठीक है, ये भी बात थी। मार्ग की विपत्तियों को धकेलते हुए आगे बढ़ना चाहिए, ये भी सही था। फिर हमें अपने जीवन के सकारात्मक दृष्टिकोण को अपनाना चाहिए, यानी कि हमें अपने पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यूज के साथ आगे चलना चाहिए, क्योंकि अगर हम निगेटिव रहेंगे तो क्या होगा, दूसरों के साथ हमारी भिन्नता बढ़ेगी, हम दूसरों के साथ लड़ेंगे, ये चीज़ होगी, है ना। तो वो चीज़ यहाँ पर बताइए। तो पहला, तीसरा और चौथा सही है। चलिए अब हम आ गए अपने काव्यांश संख्या पांच पर। जरा इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं कि काव्यांश संख्या पांच पर क्या दिया गया है।
मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है, फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद हैं, परंतु अंतरैक में प्राणभूत वेद है। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। तो अब यहाँ पर कवि हमारे पुराणों की बात कर रहे हैं, वेद पुराणों में जो चीजें इंगित हैं उनके बारे में हमको बता रहे हैं। क्या कह रहे हैं? मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। मतलब कि क्या है, मनुष्य को हमेशा जो है आपस में भाई, बंधु मतलब भाई बनकर, यानी कि मैं मनुष्य हूँ तो दूसरा जो मनुष्य है उसे हमें अपना भाई समझते हुए चलना चाहिए और ये विवेक यानी कि ये धीरज अपने अंदर बना कर रखना चाहिए। हम्म पुर, पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है। हमारे पुराणों में ये चीज विदित है कि हम सभी के पिता एक हैं। जब हम सबके पिता एक हैं तो ये जितने मनुष्य हैं वो क्या हुए, हम सभी के भाई होंगे कि नहीं होंगे। तो इसीलिए क्या है कि ये अपने दिल में ठान कर चलना चाहिए कि जितने भी मनुष्य हैं ये सभी हमारे बंधु हैं, क्योंकि पुराणों में ये चीज विदित है कि हम सभी के पिता स्वयंभू शिव एक ही हैं। फलानुसार कर्म के अवश्य भाई भेद हैं। अब आप बोलोगे कि भाई मान लिया कि हम सभी के पिता एक है, लेकिन हम सभी में तो देखो शारीरिक रूप से कितने भेद हैं। तो वो उन्होंने क्या बोला, हमारे कर्म के अनुसार हम जैसे कर्म करते हैं उसी के अनुसार हमें अपना बाह्य रूप मिलता है। आप देखते हैं ना कि बहुत सारे लोग जो है ना वो देखने में अलग होते हैं, किसी का रंग बहुत डार्क होता है, कोई बहुत फेयर होता है, कोई सुंदर होता है, कोई कुरूप होता है। तो ये सभी क्या होते हैं, ये हमारे पिछले जन्म के कर्मों के फल हैं जिसकी वजह से हमारे ये बाह्य रूप अलग-अलग होते हैं। ठीक है, परंतु अंतरैक में प्राणभूत वेद है। लेकिन क्या है, अंतर रूप में अगर हम आंतरिक रूप में देखें तो हम सभी के शरीर में एक ही आत्मा है और वो आत्मा हमारे पत-, परम पिता परमेश्वर का ही एक अंश है, यानी कि अंदर से हम सभी एक ही हैं। ये बात वेदों में पुराणों में विदित है। हम्म अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा सहे। अब हम सभी को पता है कि ये स-, जितने मनुष्य हैं हमारे सभी जो हैं भाई हैं। जब भाई हैं तो जब भाई होकर हम दूसरे भाई की तकलीफ को दूर ना करें तो इससे बड़ा अनर्थ क्या होगा। तो वही कहा कि ये बहुत बड़ा अनर्थ होगा कि हम एक भाई होते हुए हम दूसरे भाई की प्रॉब्लम को हल नहीं कर रहे हैं।
वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस पर पांच प्रश्न हैं। पहला प्रश्न क्या है? प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि ने क्या संदेश दिया है? अब इस पद्यांश के माध्यम से कवि क्या संदेश हमको दे रहे हैं, देखते हैं। जीवन जीने का, मृत्यु से ना घबराने का, एक दूसरे का सहयोग करने का या निर्धन की सहायता करने का। तो इस पूरे उसमें हमने क्या कहा, देखा है कि भाई एक दूसरे की सहायता करने की बात कर रहे हैं, हम सभी भाई हैं, तो जाहिर सी बात क्या बात हो रही है कि एक दूसरे की सहायता करते हुए आप आगे बढ़िए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पद्यांश के अनुसार सबसे बड़ा अनर्थ क्या है? अब क्या बताया गया है सबसे बड़ा अनर्थ, देखते हैं। माता पिता की सेवा ना करना, नहीं। मनुष्य द्वारा दूसरे मनुष्य का दुख दूर ना किया जाना, ये भी बात सही है, यही बात कही गई है। लेकिन अभी आगे बढ़ते हैं, अभी नियर बाई बहुत से और आंसर हो सकते हैं। क्या दिया है? भाई भाई में सहानुभूति का अभाव होना, भाई का भाई से लगाव। ठीक है, तो यहाँ पर जो सही आ रहा है वो है मनुष्य के द्वारा दूसरे मनुष्य का दुख दूर ना किया जाना, क्योंकि भाई एक मनुष्य दूसरा मनुष्य एक दूसरे के भाई हैं, तो दुख ना दूर किया जाना सबसे बड़ा अनर्थ कहा जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, मनुष्य मात्र बंधु है यही बड़ा विवेक है। ठीक है, अब इसका क्या दिया गया है? कवि के अनुसार डैश मात्र को डैश समझना चाहिए। अब चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। अब इन्होंने इस, इस पंक्ति के रेफरेंस में कहा है मनुष्य मात्र बंधु है यही बड़ा विवेक है। तो देखिए क्या है, कवि के अनुसार परमात्मा मात्र को मृत्यु समझना चाहिए, नहीं। संसार, कवि के अनुसार संसार मात्र को रहस्य समझना चाहिए, ये तो बात ही नहीं है। कवि के अनुसार मनुष्य मात्र को भाई समझना चाहिए, ये बात तो कही है उन्होंने। मनुष्य को ईमानदार समझना चाहिए, नहीं। तो सही क्या है, मनुष्य को भाई समझना चाहिए। कवि के अनुसार मनुष्य मात्र को भाई समझना चाहिए, ये बात कही गई है। नेक्स्ट आते हैं, कर्म भिन्नता के कारण मनुष्य में कौन सा अंतर दिखाई देता है? अब हमारे जो कर्म होते हैं, अगर हम अच्छे कर्म कर रहे हैं तो हमें अच्छा शरीर प्राप्त होगा, अगर हम बुरे कर्म कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है हमारे शरीर में कुछ विकार लेकर हम पैदा होते हैं। तो जो हमें अंतर बाहर से जो अलग-अलग हम दिखाई देते हैं ना, किसी का रंग अलग है, किसी के कद काठी अलग है, ये सारी चीजें जो है ये हमारे कर्म की वजह से होता है। तो ये बाह्य स्वरूप में जो फर्क होता है ये किस वजह से होता है, हमारे कर्म की भिन्नता के कारण होता है। कर्म भिन्नता के कारण मनुष्य में कौन सा अंतर दिखाई देता है? मात्र बाहरी अंतर, मानव का विभिन्न देशों के कारण अंतर, समानता का भाव या विभिन्नता की स्थिति। तो सही इसका ऑप्शन क्या होगा, मात्र बाहरी अंतर दिखाई देता है। जो बाहरी हमारा अंतर है वो चीज हमें दिखाई देता है।
नेक्स्ट आ जाते हैं। अब हमारे सामने जो है चार वक्तव्य रखे गए हैं, चलिए देखते क्या है। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पद्यांश के आधार पर सही विकल्प का चयन कीजिए। चलिए देख लेते हैं कौन कौन सा है, पढ़ते हैं पहले। संसार में सभी मनुष्यों को अपना बंधु मानना मनुष्य का विवेक है, ये सही है। तो नंबर वन वन वन, ये तीन वाले ऑप्शन नंबर वन वाले सही हो गए। अब मैं आपको एक तरीका बता रही हूँ, ठीक है। तो वन सही है तो ये तीन हमारे सही आ रहे हैं, ठीक है। अब सेकंड बढ़िए, वेदों के अनुसार सभी मनुष्यों का पिता एक है, ये बात भी सही है, तो नंबर टू भी सही है। तो यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, तो ये नीचे वाला गलत हो गया। तो दो ऑप्शन बचे, वन टू वन टू थ्री फोर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने अपने कर्मों के अनुसार फल मिलने के कारण सभी भिन्न भिन्न हैं, बिल्कुल सही है। हमें अपने जो फल मिल रहे हैं, हमारे जो कर्म हैं, उनके फल के कारण हमारा बाहरी रूप अलग अलग है, तो ये भी सही है, ठीक है। दूसरों के लिए काम आने वाला ही सच्चा मनुष्य है, ये बात भी सही है। तो एक तरीके से चारों वक्तव्य सही है, वन टू थ्री फोर चारों सही है। तो यहाँ पर हम कहाँ लगा देंगे, सेकंड ऑप्शन में, ठीक है, वन टू थ्री फोर हमारे चारों सही है। चलिए अब हम आ गए अपने आखिरी काव्यांश में। आखिरी काव्यांश में क्या रहा है, चलिए देखते हैं। रहे रही न भूल के कभी मंदात तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में, अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालु दील बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं, अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मेरे। अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं ये देखिए, रहो न भूल के कभी मंदात तुच्छ वित्त में, कभी भी भूल कर इस अहंकार में नहीं रहना, इस तुच्छ अहंकार में नहीं रहना। सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में, तुम ये सोचो कि तुम सनाथ हो, तुम्हारे पास सब कुछ है, ये चीज का कभी भी तुम अपने अंदर गर्व नहीं करना। कहने का मतलब देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, भाई मेरे पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, माता है, पिता है, परिवार है, सब कुछ है। तो ऐसे लोग क्या होते हैं, अपने अंदर एक अहंकार ले आते हैं कि अरे मेरे पास तो सब कुछ है, मैं सब सबसे सब सर्वोपरि हूँ। तो इस तरह का अहंकार कभी भी अपने अंदर मत पालना। अब वो ऐसा क्यों कह रहे हैं, कवि क्या कह रहे हैं, अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं। इस संसार में कोई भी अनाथ नहीं है, क्योंकि सबके नाथ कौन है, त्रिलोकनाथ। यानी इन तीनों लोकों के जो स्वामी हैं वो सभी के परम पिता हैं, इसलिए यहाँ पर कोई भी अनाथ नहीं है।
दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं, यानी कि दयालु दीन बंधु यानी कि परम पिता परमेश्वर के बहुत ही विशाल हाथ हैं कि यहाँ पर सभी लोगों, भाई इतनी बड़ी जनसंख्या के एक ही पिता हैं, तो ये क्या है, इनके बड़े विशाल हाथ हैं, यानी कि वो सभी पर दया कृपा करने वाले हैं। तो इसलिए अपने आप को जो है, तुम सब कुछ तुम्हारे पास है, इस चीज का तुम कभी भी अहंकार मत करना, क्योंकि सबका साथ देने वाले अभी यहाँ पर कोई है। अतीव भाग्यहीन है, यानी कि वो व्यक्ति बहुत ही ज्यादा भाग्यहीन है, यानी कि जिसके पास भाग्य नहीं है वो कौन है? अधीर भाव जो करे, जिसके अंदर इस चीज को लेकर अधीरता हो कि अरे मेरे पास तो कुछ है नहीं, मेरे पास तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता। आप मेहनत करो, आप कर्म करो, आपके साथ हर कोई, परम पिता परमेश्वर भी आपके साथ हैं। वो सिर्फ एक चीज कहा चाहते हैं, आपके कर्म सुकर्म होने चाहिए, तो ईश्वर आपके साथ है हमेशा के लिए। ठीक है, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मेरे। अब इस पर पांच प्रश्न हैं। पहला प्रश्न देखिए क्या है, प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने क्या प्रेरणा दी है। अब क्या प्रेरणा दे रहे हैं, ध्यान से पहले हम चारों वक्तव्य पढ़ेंगे फिर निकालेंगे। ईश्वर का स्मरण करने की दे रहे हैं, धन के उन्माद में अहंकारी ना होने की बात कह रहे हैं, ये बात तो उन्होंने कही है, सही है। संघर्षों में ना घबराने की बात ये तो नहीं कही है। अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाने की बात ये भी नहीं कही है। तो सही ऑप्शन आपका क्या है, धन के उन्माद में अहंकारी, यानी कि मेरे पास पैसा है, मेरे पास ताकत है, इसमें आपको अहंकार होने की, अहंकारी होने, क्योंकि भाई आपके पास आज पैसा है, पैसा तो पल भर में चला जाएगा ना, तो उस बात का लेकर आपको अहंकारी नहीं होना है। ठीक, नेक्स्ट आते हैं, पद्यांश के अनुसार हमें किस बात पर गर्व नहीं करना चाहिए। अब आप बताइए, पद्यांश के अनुसार हमें किस बात पर गर्व नहीं करना चाहिए, यानी कि अहंकार नहीं करना चाहिए। क्या है, हम धनी हैं, हम सनात हैं, हम अपने आप में पूर्ण हैं, हम उन्नति के लिए सक्षम हैं। तो क्या होगा ये, इसके लिए सही जो है वो है, हमें जो गर्व नहीं करना है वो है हम सनात हैं। सनात का मतलब क्या है, हमारे पास सब कुछ है, इसलिए हमें इस पे गर्व नहीं करना चाहिए। कवि ने अति भाग्यहीन किसे कहा है, चलिए देख लेते हैं किसे कहा है। जो डरता रहता है, जो मदांध है, जो धैर्य नहीं रखता, जो उच्चता का भाव रखता है। तो क्या है, जिसके अंदर अधीरता है, ठीक है ना। तो क्या है, जो धैर्य नहीं रखता, धीरज नहीं रखता। भाई जो लोग होते हैं ना, कहते हैं अरे भगवान तो मेरे ऊपर दया ही नहीं करते, मेरे ऊपर ध्यान ही नहीं देते, मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, मुझे कुछ देते ही नहीं है, ना मुझे प्रमोशन मिलता है, ना पैसा मिलता है, मेरे पास फैसिलिटीज नहीं है। तो वो क्या है, अधीरता है। ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि आप कर्म करो, मैं आपको सब कुछ दूंगा। वो भी कर्म आपको इसलिए नहीं करना, आप लालच में आकर करो।
आपका ये काम है, ये आपका वर्क प्लेस है, आप यहाँ पे काम करो। जब आप इस भाव से काम करोगे ना तो वो भाव कहीं ना कहीं ईश्वर तक पहुंचता ही पहुंचता। <coughs> तो उन्होंने क्या बोला है, भाग्यहीन किसे बोला है? जिसके अंदर धैर्य नहीं होता है। ठीक है, पद्यांश के आधार पर बताइए कि यहाँ कोई अनाथ क्यों नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि परम पिता परमेश्वर का हाथ सब पर है। ठीक है, क्योंकि समाज सबका ध्यान रखता है, क्योंकि सबको परिवार का सहारा है, क्योंकि ईश्वर सबके साथ है, क्योंकि हमें अपने परिश्रम पर विश्वास है। तो यहाँ पर कोई भी अनाथ क्यों नहीं है? क्योंकि परम पिता परमेश्वर यानी कि ईश्वर सबके साथ हैं। ईश्वर सब पर ध्यान देते हैं। इतने सारे लोग हैं, लेकिन ऐसा कहो कि भाई किसी के ऊपर ध्यान नहीं देते, तो ऐसा नहीं है। ईश्वर सबको देखते हैं, उनके कर्म उनके भाव के हिसाब से ही उन्हें सब चीजें मिलती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। अब यहाँ पर फिर हमारे सामने चार वक्तव्य दिए गए हैं, इनके आधार पर निकालना है। चलिए देखते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पद्यांश के आधार पर सही विकल्प का चयन कीजिए। क्या दीजिए? धन का घमंड नहीं करना चाहिए, ये बात तो सही कही है, बोली गई है, तो नंबर वन सही है। नेक्स्ट आते हैं, धन और परिवार व्यक्ति की रक्षा कर लेते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, ये बात नहीं बोली गई है, तो पहला सही है, दूसरा गलत है। नेक्स्ट आते हैं, इस संसार में कोई अनाथ नहीं है, ये भी सही है, तो पहला और तीसरा सही है। अधीर मन वाला मनुष्य अभागा है, तो सही है, तो पहला तीसरा और चौथा सही है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर कौन सा सही आ रहा है? नंबर फोर वाला। फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ हमारा बिल्कुल भी सही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अब हमारे संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्न आ गए। अभी तक हमने छह गद्यांश देखे, हर गद्यांश पे पांच पांच प्रश्न थे, हमने देख लिए। अब जो हम आ गए हैं वो है संपूर्ण पाठ आधारित। ठीक है, वैसे संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्न आपके पास तो नहीं आ रहे, आपके पास तो गद्यांश आधारित या काव्यांश आधारित प्रश्न ही आएंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि कुछ प्रश्न हमसे बताते हुए छूट जाते हैं या रह जाते हैं, तो हमें लगता है कि कुछ एक्स्ट्रा प्रश्न करा दें, तो ये उन्हीं एक्स्ट्रा प्रश्नों में से एक है। ठीक है, देखिए क्या है। कवि मैथिली शरण गुप्त जी के अनुसार मनुष्य को किस बात का डर नहीं होना चाहिए? चलिए देखते हैं किस चीज का नहीं होना चाहिए। मनुष्य अमर है, मनुष्य मरणशील है, मनुष्य पशु प्रवृत्ति है, मनुष्य उदारशील है। तो मनुष्य को किस चीज का डर नहीं होना चाहिए? कि वो मरणशील है, है ना। तो सही क्या होगा? मनुष्य मरणशील है, इस बात का डर उसे अंदर नहीं होना चाहिए। भाई हमें तो मृत्यु मिलनी ही मिलनी है, जो जन्मा है उसकी तो मृत्यु होनी ही होनी है एक ना एक दिन। हम्म, नेक्स्ट आते हैं, कवि का सुमृत्यु शब्द से तात्पर्य क्या है? सुमृत्यु शब्द से तात्पर्य है कि मरने के बाद भी लोग हमें याद करें, ठीक है, इससे तात्पर्य। मनुष्य का मरणशील होना, मनुष्यता के लिए जीना, मृत्यु पर्यंत भी याद किया जाना या साधारण मृत्यु प्राप्त करना। मृत्यु पर्यंत यानी कि मृत्यु के उपरांत भी याद किया जाना। तो सही क्या है यहाँ पर आपका थर्ड वाला। हम्म नेक्स्ट आते हैं, कवि के अनुसार किस तरह का जीवन जीना व्यर्थ है यानी कि बेकार है। क्या बताया उन्होंने? सिर्फ स्वयं के लिए ही जीना बेकार है, मनुष्यता के लिए जीना नहीं बेकार है, व्यर्थ ही जीवन जीना, उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर कैसा जीवन जीना व्यर्थ है? सिर्फ स्वयं के लिए जीवन जीना, क्योंकि ऐसा जीवन क्या कहलाता है? पशु प्रवृत्ति, जो पशुओं की आदत होती है उस तरह का जीवन कहलाता है। हम्म नंबर फोर है, कवि के अनुसार कौन व्यक्ति पशु प्रवृत्ति का होता है? जो स्वार्थ परक होता है, जो अपने लिए जीता है, ऐसा व्यक्ति का जीवन पशु प्रवृत्ति के अनुसार होता है। स्वयं के लाभ का कार्य करने वाला, दूसरों की सहायता ना करने वाला, स्वयं के विषय में ही सोचने वाला, उपर्युक्त सभी। तो मेरे हिसाब से तो ये तीनों ही सही होने चाहिए। तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? उपर्युक्त सभी, क्योंकि ये तीनों ही आपको स्वार्थी व्यक्ति की तरफ इंडिकेट कर रहे हैं, जो सिर्फ अपने लिए ही सोचता है, अपने ही हित के लिए सोचता है। नंबर फाइव है, कवि के अनुसार किस प्रकार के मनुष्य का बखान सरस्वती करती है? किस तरह के उसका बखान मनुष्य सरस्वती करती है? चलिए देखिए, पशु प्रवृत्ति मनुष्य का नहीं, उदारशील मनुष्य का हाँ बिल्कुल सही है, स्वार्थी मनुष्य का नहीं, ये सभी नहीं। तो सही क्या है? उदारशील मनुष्य की बखान जो है वह सरस्वती, यानी कि पुस्तकों में इन्हीं उदारशील मनुष्यों की जीवन गाथाएं, उनके कर्म, उनकी प्रशंसा, ये सारी चीजें जो हैं वो लिखी होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अपंक का क्या अर्थ है? अपंक का मतलब क्या है? पंक, पंकमय, निर्मल, शुद्ध या श्वेत। तो यहाँ तो पंकमय का, सॉरी, अपंक का तात्पर्य होता है निर्मल। निर्मल मतलब एकदम स्वा, स्वच्छ, साफ। हाँ, गुप्त जी की कविता की भाषा कैसी है? अब हम लोगों ने भी मैथिली शरण गुप्त जी को पढ़ा, उनकी तो इनकी भाषा किस तरह की है, चलिए देखते हैं। हिंदी है, ब्रज भाषा है, विशुद्ध खड़ी बोली है या अवधी है। तो यहाँ कौन सी भाषा है? ये इनकी विशुद्ध खड़ी बोली है, ठीक है। तो भाषा के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं, उदार व्यक्ति की कथा का बखान सरस्वती किस प्रकार करती है? अब आप बताइए, उदार व्यक्ति जो होता है उसका बखान सरस्वती किस तरीके से कर रही है? ऑप्शन देखिए, उदार व्यक्तियों की उदारशीलता को पुस्तकों तथा इतिहास में स्थान देकर, बिल्कुल सही, क्योंकि हम उनको पुस्तकों में, इतिहास में ही तो पढ़ते हैं ना, तो सरस्वती क्या है, वो पुस्तकें हैं। हम्म? फिर आते हैं, उदार व्यक्तियों का आभार मानकर नहीं, उदार व्यक्तियों की पूजा करके नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही क्या है आपका नंबर 1, उदार व्यक्तियों की उदारशीलता को पुस्तकों का इतिहास में स्थान देकर, पुस्तकों, पुस्तकें हैं उसमें इतिहास में स्थान मिलता है तो वहीं पर हम उनको पढ़ते हैं। नेक्स्ट है, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती, पंक्ति का क्या अर्थ है? अब आप इस पंक्ति का अर्थ बताइए। चलिए देखते हैं क्या है। उसी उदार की धरा कृतार्थ भाव मानती, मतलब पृथ्वी भी ऐसे लोगों द्वारा इस धरती पर जन्म लेने को से कृतार्थ हो जाती है, अपने आप को धन्य मानती है, ये बात है, है ना। तो क्या है, उदारशील व्यक्ति का समस्त लोग आभार मानते हैं, उदार व्यक्ति का सभी लोग विरोध करते हैं, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, या उदार व्यक्ति को सभी मनुष्य पूजते हैं। तो यहाँ पर कृतार्थ भाव ता, तात्पर्य क्या है आपका, उसी उदारशील व्यक्ति का समस्त लोग आभार मानते हैं, क्योंकि ऑप्शन यहाँ पर धरती क्या है, धरती में क्या आएगा, ये सभी लोग आएंगे, कितने लोग आएंगे, सभी लोग आएंगे। तो ऐसे लोग जो हैं, सभी लोग ऐसे लोगों को बहुत ही ज़्यादा इस धरती पर जन्म लिए, इसकी कृतार्थता को व्यक्त करते हैं। डैश व्यक्ति की कीर्ति का गुणगान सारे संसार में होता है। कैसा व्यक्ति? जो उदारशील होता है, यानी कि उदारता लिए होता है। उदारता का तात्पर्य है कि दूसरों की हेल्प करना, दूसरों की अच्छाई करना, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हम देंगे, उदारशील व्यक्ति की कीर्ति का गुणगान सारे संसार में होता है। तो चलिए इस तरीके से हमारा ये मनुष्यता का Chapter खत्म हो गया। आई होप आप सभी ने बहुत अच्छे से समझा होगा। Chapter तो मैं ऐसे भी पहले आपको समझा चुकी थी और यहाँ पर भी आपको मैंने सब कुछ समझाते हुए MCQs को सॉल्व किया है ताकि आपको हर एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो इसी तरीके से अच्छे से पढ़ते रहिए। अब हम फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट Chapter में, लेकिन उससे पहले Chapter नंबर 4 को आप पढ़कर समझकर रेडी रखिएगा और हम कराएंगे MCQs, ठीक है। मिलते हैं अगली बार। Thank you for watching, bye bye.